ब्लागिंग में दो टाइप की ब्लागिंग होती है एक वो जहांपर आप मिलियंस में ट्राफिक ड्राइव करता है और एक दूसरी वो कैटेगरी जहांपर आप बहुत ही टार्गेटेड मिनिमम ट्राफिक ड्राइव करता है लेकिन क्या आपको पता है कुछ ऐसी कैटेगरी blogging crash course के अंदर हम continuously playlist के अंदर धमाकेदार videos add करते जा रहे हैं और इसकी सिर्फ एक minimum fees है अगर आप नए है तो channel को subscribe कर दो अगर existing subscriber हो तो video को like और video पूरा देखने के बाद जो भी queries है मुझे comment करके बताना बहुत ही exciting videos है detail में discuss करेंगे कि कम से कम traffic में बहुती ज़ादा earning कैसे किया जाएं चलता है desktop की screen पर शिरुवात करते हैं one by one हम लोग आ चुके desktop की screen पर तो आप screen पर देख सकते हैं अभी continuous term keyword research, niche research, content writing, niche इन सब के around back to back topics पर हम लोग videos बनाते जा रहे हैं उसके पूरी एक playlist में बना के रखी है अगर आपने इस playlist को अभी तक go through नहीं कि अगर आप direct list पर जम करें तो उससे पहले 11 से जादा videos आ चुके हैं उसके link आपको description में मिल जाएगी इनको पूरा complete करके इस video को complete करें ओके चले बात करते हैं exactly international blogging होती क्या है अगर आप really international blogging में interested है इस video से बहतर आपके पास solution नहीं है तो यहाँ पर guys मैंने कुछ categories बनाई हैं कि international blogging में 4 चीज़ों होती हैं सबसे पहले चीज niche का selection, number two keyword का selection, number three traffic के sources कहां से चाहिए और number four कैसे उसको monetize करना अगर आपकी इन चारों चीज़ों के अंदेर mastery होगी, believe me you will get the results और आपको एक एक को मैं आपको example के साथ बताऊँगा किस पर क्या क्या करना है तो इन सब को start करने से पहले बात करता है international blogging होती क्या है तो guys international blogging में अलब जब आपको blog create करता है, आपको content create करता है और आपकी site पे आपके blog पे अगर completely international countries से traffic आता है उसे ही बोला जाता है international blogging example के लिए अगर आपको इंडिया से 1000 visitors आ है तो आप हो सकता है एक डॉलर के earning करें लेकिन वही 1000 visitors अगर आपको tier 1 countries like international countries like USA, UK, Canada, New Zealand मड़ला भी इन सारी countries सा है तो possibility है कि आप 10 से 15 dollar मड़लब आपकी income 10 to 15 times increase हो सकती है अगर आप international blogging के बारे में जानते हैं तो किसी भी blog को international blog बनाने के लिए 4 factors होते हैं सबसे पहले आप कौन से niche में काम कर रहे हैं, number two आप कौन से keywords पे काम कर रहे हैं, number three आप कौन से traffic sources को use करेंगे और number four उसको कैसे monetize करेंगे तो चले बात करते हैं, सब सब पहले selection of a niches anyways guys, niches को लेकर के मैं already आपके साथ पिछले दो videos, जो आपको already playlist में मिल जाएंगे, 15 niches के बारे में discuss कर चुका हूँ, जो पूरे के पूरे internationally targeted है हैं, वो कौन-कौन से हैं, तो यह वो niches थी, जो हमने वहाँ पर discuss की थी, जैसे camping के अंदर हमने एक niche discuss की थी, finance के अंदर discuss की थी, gaming के अंदर, self-help के अंदर भी हमने niches discuss किया था, तो वो दोनो video आपको देखने हैं, तो सबसे पहले चीज़ आपको traffic भी वहांस आएगा, यह simple rule है, तो उसके लिए सबसे पहला process होता है, किसी niche का selection, तो इन niches में तो आप एक niche को pull कर ले, अभी, माल लीज़े कि आपके बास कोई niche है, उस niche में आप यह जानना चाहते हैं, कि क्या यह सही में internationally targeted niche है या नहीं है, उसके आपके tool को use करना है, जिसका नाम है Google train, अभी example के लिए हमारे इन 50 niches में एक niche को यहां पर pull करूँगा, माल लीज़े कि वो niche है हमारी gardening, तो उस niche का जो भी primary keyword होगा, उसको यहां पर आपको enter करना है, जैसे आप उसको search करेंगे, सबसे पहले यहां पर एक filter change करना है, instead of UK आपको लगाना है worldwide, ताकि पता चला है कि इस पर सबसे ज़्यादा searches, और मैं कहूँ कि सबसे ज़्यादा इस niche के अंदर लोग कहां पर searches करता है, तो आपको कुछ trend दिग गया, यह seasonal नहीं है तो that means कि it looks good, अभी आप थोड़ा सा scroll करेंगे guys, तो आप यहां पर देख सकता है कि यह जो सबसे ज़्यादा search किया जाता है, Australia के अंदर, UK के अंदर, New Zealand के अंदर, Philippines के अंदर तो कहीने कहिए, first three countries at least tier one countries है, that means कि आपकी niche definitely internationally targeted है कुछ इस तरीके से आपको niche का selection करना है, that is number one, अभी बात आती है, चले हमने कोई niche को ढूंड लिया अभी बात करते है कि keyword, second part होता है keyword, reason क्या है, reason यह है, कि माल लीजे कि आप किसी keyword को search करते है अगर उस keyword पे आने वाला 90% या 80% traffic इंडिया से है, तो ultimately उन keyword को Indian लोग search कर रहे है चाहे वो niche आपको कहीं पे भी बता है, उससे फरक नहीं पड़ेगा, लेकिन उस keyword को सबसे ज़्यादा Indian लोग search कर रहे है example के लिए, gardening in India, ऐसा अगर मैं search करूँगा, तो मुझे पता ही कि यह वही लोग होंगे, जो इंडिया के और इंडिया इस बारे में search करें no matter कि gardening itself is a niche from USA, UK और या की niche है, बट अगर आप ऐसा keyword डूणते जहां पे लिखा है, gardening in India तो obviously कि लोग इंडिया के हैं और वही gardening के बारे में डूण रहे हैं, तो आपको इसके बाद भी traffic नहीं आएगा, no matter कि आपका niche outside of India क्यों नहीं हो, right अगर आप अभी तक वीडियो में बने रहे हैं तो एक subscribe जरूर कर लें, अगर आप नए हैं, reason इसकी आप subscribe करते हैं, मुझे motivation आता है, और तभी ये पूरा crash course step by step चल रहा है, इसके बात next वीडियो आएगा, पूरा Amazon affiliate की playlist पे, अगर आप उसमें भी interested है, definitely इस channel को subscribe करें, ताक SEO tool आप use करते हैं, example के लिए माल लीजिए, यहां पर मैं एक HRAP को use करता हूँ, right, HRAP के अंदर जैसे मैंने keyword डाला gardening tips, तो यहां पर आपको stats दिख रहा है, इसके अंदर आने वाला 32% traffic USA से, that means कि इसमें one third, at least traffic और यहां पर 11, मदलब कहिएं कि 50% traffic जो है वो आएगा, आपक 152,000 के searches आते हैं सिर्फ USA से, इसके बाद 10% इंडिया से तो obviously अगर आप इस niche में, इसके around कोई भी keyword निकालेंगे, जैसे what is gentle parenting, even you will find कि इसके maximum searches आपको USA से ही दिखेंगे, तो इस तरीके से keyword research, next one, जो भी अगर आप यहां पर कुछ और keyword आई करना चाले हैं, बैंक पर fishing कैसे क तो second जो step होता है guys, वो होता है keyword का research, no matter आप किस तरीके की niche चूज करते हैं, लेकिन उस niche के selection के बाद आपको जो keyword ढूंडने हैं, वो भी कुछ ऐसे ढूंडने हैं, जो इनी countries के around हो, अगर आप उनके around targeted keyword ढूंडेंगे, believe me, you will get traffic from that country, तो यहां पर दो चीज होगी, सबसे पह करेंगे crash course के अंदर, दो से तीन, ऐसे keyword research की advanced technique मैंने आपे share किये, और अगर आपको जादा advanced technique सिखने है guys, तो obviously आप supreme campus के अंदर जा सकते हैं, जापे मने 18 से जादा different keyword research के technique को explain किया, और यह मेरा premium course है, जहां पर by weekly live classes भी होती है, अगर आपके कुछ doubts होते है, right, तो वो में detail म मेरी जाओंगा, but this is something कि आपको यहां से एक starting level पर आपको keyword research समझ में आ जाएगी, got it, now, तीसरा pointer होता है guys, वो होता है, traffic कहां से लाए जाए जाए, अगर आपने internationally targeted कोई niche चूज के, तो कौन-कौन से traffic के possible sources है, जहां से आपको ज़्यादा से ज़्यादा traffic आएगा, और आपक traffic depend करेंगा, आप किस niche में काम करते है, तो यहां पर कुस traffic sources है, जो आपको USA, UK में सबसे जादा काम करेंगे, सबसे पहला, मान लिजी कि अगर आप home improvement की niche में, health and fitness की niche के अंदर है, camping, मतलब traveling और tourism की niche के अंदर है, तो Pinterest का इस्तमाल चालू करे, यहां पर आने वाला 80-90% traffic USA और UK से रहेगा, guaranteed, okay, number two, obviously, अगर आपको SEO आता है, तो यहां पर आपको search engine से भी traffic आएगा, वो किस spaces पाएगा, आपका जो keyword जो आप search करने वाला, अगर वो keyword उस country को target करता है, उसी country के अंदर उसके searches हो रहा है, तो आपको definitely आएगा, तीसरा guys, आप YouTube को utilize कर सकता है, अभी मान लि हो, तो minimum से minimum आपका एक channel जो है, वो YouTube पे English में ही होना चाहिए, तभी तो आपको वहां की audience देखेगी, आपका video वहां पे जाएगा, वहां पे views आएगे, then they will come to your site, right, तो पहला niche, then keyword, अगर उसके रहांद, अगर आप YouTube channel चलाते हैं, तो obviously आपको वहां पर English में ही content share करना है, इ क्योंकि मैं पूरा आपकी demand पर बनाते जा रहा हो, right, तो यहां पर आका सीखें कि कैसे web stories से आप trending topic को निकाले, and then after उन trending topic से आप आपकी site पर traffic drive करेंगे, तो यह एक another तरीका है, लोग web stories को समझते ही कि पैसा बनाने का तरीका है, मेरे इसाब से web stories आपकी site पर traffic drive करने का तरी service का advantage लेकर आप जादा से जादा traffic आपकी site पर drive करेंगे, तो obviously पैसा तो बनेगा ही, right, क्योंकि वहां पर ad दिखेगी, तो आपका पैसा web stories पर ad दिखाने का नहीं है, it is कि जब आपका traffic वहां से आपकी site पर जाएगा, then जो आप पैसा बनाओगे, that what matters, got it, तो यह है traffic के sources आपके blog को monetize करके रखना है, जो adsense हो सकता है, isoic हो सकता है, so one हो सकता है, या किसी भी type का कोई भी third party ad network आप चाहे, उससे monetize करें, number two, amazon affiliate, अगर आपको नहीं पता है, मेरी site called soundproof idea.com, वो पूरी-पूरी amazon affiliate के तुरू monetized है, along with google adsense, या फिर ad network, तो यह सबसे जबर्दस तरीक है, अगर आपको outer side, international blogging से सबसे ज़ादा पैसा करें, और यह और air network का deadly combination आपको सबसे ज़ादा पैसा देगा, अगर अभी तक बने हुए, अगर आप मुझे चाहते कि इसी blogging crash course में, मैं आगे वाली एक series amazon affiliate पे पूरी चालू करू, comment अभी कीजिए, और इस video पे minimum 1000 likes होने च चालू कर दूँगा, इसी crash course में, आपको fully mastery देने के लिए, और तीसरा guys तरीका है affiliate marketing, लेकिन ये कुछ ही selected niches में काम करेंगी, not in every single niche, क्योंकि मैं समझता हूँ, affiliate marketing का सबसे easiest तरीका है, वो है YouTube as compared to blog, unless कि आपके blog पे millions में views आते हो, या फिर page views आते हो, okay, तो ये अगर आपको affiliate marketing सिखना है, तो still guys, supreme campus में, हम detail में, affiliate supreme launchpad का एक course है, जहाँ पे हम detail में, affiliate marketing पे भी discuss करता है, तो hopefully guys, आपको यहाँ पे चीजे समझ में आगी, कि किस तरीके से, अगर आपको किसी niche के around, कोई international blogging करना है, तो ये 4 pointers है, जिस पे आपको focus करना होगा, और सब पे और detailed videos आएंगे, जो भी pointers missing है, specifically Amazon affiliate, हो और guys, okay, तो hopefully आपको आज का वीडियो पसंद आगा होगा, और समझ में आगा, कैसा international blogging की जाती है, दो primary checks, niche और keyword, अगर इस पे आपने काम कर लिया, obviously आपको traffic वहाँ साएगा, तो आज के लिए तना है, फिर्म बलेंगे एक वीडियो के नदर, तब तक भारत